हरहर महादेव आपका संजीव ट्रैलिंग ब्लॉक में स्वागत है दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेला करने को पता है कि कावड यात्रा में केवल 15-16 दिन बचे हैं केवल जो कि आपका 14 जुलाई कावड यात्रा स्टार्ट हो जाएगी और आप सबी को पता है कि इस बार बहुत बड़े इस तरफ पर कावड यात्रा होने वाली है जिससे कि जो हर्दुआर के जो यह क्या करते हैं इनको डीजीपी हैं और जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं यह तैयारी लगातर कर रहे हैं कई महिने से लगातर तैयारी कर रहे हैं और जो हां के मुख्य मंतरे उत्राकंड के वो भी लगातर जो इनके बड़े-बड़े अपसार हैं उनसे मुलाकात हो रही है और इनसे मीटिंग हो रही है कि जो भी कावड यात्री आए उनको कोई परेशानी नहों लेकिन हमें क क्या करना कि हमें कौन-कौन सा सामान ले जाना कावड यात्रा में कि हमें खुद परेशाई नहों क्योंकि अगर हम कोई सामान नहों लेके तो हमें वो परेशानी होगी तो हम कावड यात्रा में क्या-क्या सामान ले जाएं तो मैं आपको एक-एक लिस्ट बता रहा हूं ए लिए आपको आधरकार लेजाना बहुत जरूरी है क्योंकि भीड बहुत जबर्जस्त होगी इसलिए आप अपने जो भी आपके बच्चा आ रहा है कोई भी छोटा बड़ा आ रहा हो सबका आधरकार जरूर लेका है फिर आता है इसके बाद मैं आपका जो आप जो सबसे में प्रॉल्म होती है कि चार्जिंग कि हम अपना मॉयल कहां चार्ज करें कैसे चार्ज करें क्योंकि बहुत से भक्त अपने पास पावर बैंक भी नहीं लेकर आते है चलो मानगे चलो पावर बैंक भी आगा तो इसके लिए भी चार्जिंग की जरूरत पड़ी तो हम अपने चा आपने साथ जरूर लेकर आना फिर आगले नंबर आता आपको टॉर्च का बहुत बड़ा मेहता है अपने पास एक टॉर्च होनी चाहिए बहुत जरूरी है फिर आता आपका सूखा नास्ता जो आप कभी हो कर सकते हो अब बाइचान जैसा अब हर्दुआर आओगे तो हर्द नास्ता साथ लेका हैं जादा नहीं थोड़ा बहुत फिर इसके बाद आता आपके एक ओड़ने के लिए चादर क्योंकि हर्दुआर में थोड़ी ठंड भी रहेगी तो ऐसी चादर लाएं जिससे की थोड़ा ठंड भी कंट्रोल हो जाए और जैसे हम अपनी कावड यातर ह हम अपने इलाके में जाएं तो हाँ ओड़ने पर हमें ज्यादा गर्मीना लगे तो इसलिए आप अपने एक चद्दर होनी चाहिए ओड़ने के लिए और एक आपके पास होना चाहिए नीचे बिचाने के लिए आपको जिस पर आप सोगे ऐसा होता भंडारों में इतनी भी हुरी है फिर आता पिन्नी एक ऐसी पिन्नी लेकर आना आप अपने हांसे या फिर हर्दवार से ले लेना ऐसा होता कि जब ज्यादा बारिस हो जाती है ना तो बारिस की बज़े से हमको पिन्नी बिचानी पड़ते हैं जिस पर हम सो सकें बैठ सकें तो इसलिए आप पिन्नी ले लेना पिर इसमें आता आप दवाई आप दवाई जरूर ले लेना एक डॉक्टर के मेडिकल पर जाना इससे कैदा डॉक्टर से कि हमें दवाई चाहिए सिर्दर्द की पीट दर्द की बुखार की और जो आपका पीट खराब होता उसके अलागला लिफावे बना दे और वो दवाई बहुत जरूरी आपके लिए बहुत जरूर लेका आना क्योंकि हर दोर में आपको बहुत मही दवाई मिलेगी फिर आपके पास एक कैप होना चाहिए जो हेड होता कैप क्योंकि ऐसा होता गर्मी बहुत ज़्यादा पढ़ेगी तो इसलिए आपके पा चाहिए बहुत जरूषर पर बात करने हैं पर Noch कि बणियान होती इसे होती है हाब बाजू dark की कम सब्कुम दो तीना के पास होने चाहिए अगर आफे neurotूलिया एक तालिया या भी चोटूलीया फ्रांगोषा होता है वो आपके जरूर होना चाहिए ऐसा होता कि अगर हम बारिस में भीच जाए या फिर हम इशनान कर रहे हैं तो हमें पहुंशने के लिए कुछ न कुछ चाहिए इसलिए वह आप जरूर लेकर आए और आपके पास अगर कोई और इस एक्स्टा आपको बहुत जरूरत है तो आप लेकर आ सकते हैं जो हमारी जो मैन मैन चीज हैं वह मैंने आपको बता चुका हूँ इस वीडियो में आप इने जरूर लेकर जाए इनके बिना तो यात्रा बलकुल बेकार है क्योंकि आप हर दौर में चीजों लोगे तो आपक आप महादेव